नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, अक्टूबर का राशिफल हम आपको बता रहे हैं कि जानिए आपकी किन लोगों की किस्मत देगी साथ और किस पर पड़ेगा वक्त की मार। मेष राशि वालों के लिए महीने की शुरुआत अच्छी रहेगी। पूरे महीने आपको मिला जुला असर देखने को मिलेगा। विशेष अवसरों पर खर्चे बढ़ सकते हैं, जिससे आपका बजट बिगड़ सकता है। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। विदेश यात्रा का योग बन रहा है। पारिवारिक जीवन भी सुखमय रहेगा। हालांकि महीने के अंत में थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। जल्दबाजी में व्यापार और व्यवसाय से जुड़े निर्णय ना लें। यात्रा में सावधानी बरतें या शिव मंत्र का जाप करें, लाभ होगा। इसके बाद वृष राशि। इस राशि वालों के लिए महीने की शुरुआत थोड़ी कठिन रहेगी। अपने क्रोध को नियंत्रण में रखें, नहीं तो पछताना पड़ सकता है। पारिवारिक जीवन में थोड़ी परेशानी होगी, परंतु आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। माह के अंत में नए स्रोतों से धन प्राप्ति की संभावना है। बिगड़े हुए काम भी बनेंगे। चांदी की अंगूठी पहनकर श्री सूक्त पाठ करें, यह आपको अनावश्यक परेशानियों से छुटकारा दिलाएगा। इसके बाद मिथुन राशि। इस महीने में मिथुन राशि वालों के लिए शुभ संयोग बन रहा है। पहले के अटके कार्यों में आपको सफलता हासिल होगी। कोई भी काम सावधानी पूर्वक करें, लापरवाही भारी नुकसान पहुंचा सकती है। आपका किसी बड़े प्रतिष्ठित व्यक्ति से संपर्क बन सकता है जो कैरियर या व्यापार में मदद करेगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन पेट से संबंधित कुछ एक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, आपके लिए शुभ होगा। इसके बाद कैंसर राशि। इस राशि वालों के लिए यह महीना मिला जुला असर लेकर आएगा। कैरियर और व्यापार सामान्य रहेगा, परंतु किसी उच्च अधिकारी से आपको अवसर मिल सकता है। आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी और पारिवारिक सुख मिलेगा, लेकिन सतर्क रहें, आपका कोई खास मित्र आपके साथ विश्वासघात कर सकता है। किसी पर भी सोच समझकर विश्वास करें। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। आंख, पेट या जोड़ों का दर्द थोड़ा परेशान कर सकते हैं। फालतू खर्च से बचें। नारियल में चीनी या बूरा भरकर चींटियों को खिलाएं, शुभ फल मिलेगा। इसके बाद सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए महीने का शुरुआत अच्छा रहेगा। आपको सामाजिक सम्मान मिल सकता है। परिवार या ऑफिस में आपको कई जिम्मेदारियां भी मिल सकती हैं, लेकिन 15 तारीख के बाद समय थोड़ा संघर्षपूर्ण हो सकता है। शत्रु से बचकर रहें। मकान और गाड़ी से जुड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। धन की प्राप्ति होगी। निर्णय सोच समझ कर लें। बहते हुए जल में तांबा डालें या भगवान सूर्य को तांबे के बर्तन में लाल फूल और गुड़ और गुड़ डालकर जल अर्पित करें। कन्या राशि।
कन्या राशि वालों के लिए यह महीना थकान से भरा होगा। उन्हें काफ़ी भागदौड़ करनी पड़ सकती है। ज़्यादा खर्च होने पर मानसिक संतुलन पर प्रभाव पड़ सकता है, इसीलिए सोच समझकर खर्च करें। खराब स्वास्थ्य के कारण चिड़चिड़ापन हो सकता है। पार्टनर के साथ विवाद से बचें। रिश्तों में कड़वाहट आएगी। हालांकि महीने के अंत में सामाजिक सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। महीने का अंत अच्छा जाएगा। दुर्गा सप्तशती का पाठ करना शुभ होगा। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए यह महीना कुछ खास नहीं रहेगा। ऑफिस में विवाद और अशांति का सामना करना पड़ सकता है। विवादों से दूर रहने की कोशिश करें। आर्थिक स्थिति औसत रहेगी। परिवार में प्रॉपर्टीज को लेकर कहासुनी हो सकती है। मानसिक उलझने और अशांति से बचने के लिए आराम से बैठकर समस्या का हल निकालें। 17 तारीख के बाद स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। महीने का अंत नज़दीक आने पर स्थितियां सुधरेंगी। ओम हनुमते नमः का जाप करें। वृश्चिक राशि। माह में मिला जुला असर देखने को मिलेगा। महीने की शुरुआत ज़्यादा अच्छी नहीं होगी। कार्य क्षेत्र में उच्चाधिकारियों से मनमुटाव हो सकते हैं, सावधान रहें। खुशखबरी ये है कि परेशानियों के बाद भी कैरियर में सफलता मिलेगी। आपके लिए अच्छे अवसर बनेंगे। परिवार में टेंशन हो सकती है। समझदारी से काम लें, निर्णय सोच समझ कर लें। घर के कलह से बचने के लिए गेहूं के आटे में गुड़ मिलाकर रोटी बनाएं और हनुमान जी को चढ़ाएं, शांति बने रहेगी। धनु राशि। यह महीना धनु राशि वालों के लिए औसत साबित होगा। पारिवारिक कलह का सामना करना पड़ सकता है। क्रोध पर नियंत्रण रखें, परिस्थिति बिगड़ सकती है। हालांकि 17 तारीख के बाद लाभ होगा। धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी। अधिकारियों से संबंध आपको फायदा दिला सकते हैं। गायत्री मंत्र का जाप करें या पीले कपड़े में हल्दी और चने की दाल डालकर मंदिर में अर्पित करें, परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। मकर राशि। यह महीना आपके लिए शुभ संयोग लेकर आ रहा है। परिवार में अनावश्यक विवाद होंगे। मानसिक रूप से थोड़े परेशान रह सकते हैं। अप्रत्याशित लाभ के अवसर खुशी देंगे। सोचे हुए कार्य सफल हो सकते हैं। आने वाले कामों में भी सफलता मिलेगी। कैरियर में उतार चढ़ाव आ सकता है। इस राशि वाले ओम हनुमते नमः का जाप करें, परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। इसके बाद है कुंभ राशि। इस महीने किसी भी विवाद में पड़ने से बचें। कुंभ राशि वाले छोटी बात भी बड़ा रूप ले सकती है, इसीलिए सावधान रहें। फालतू के खर्चों से बचें, परेशानी बढ़ सकती है। कार्य में सफलता चाहिए तो कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव बना रहेगा। पारिवारिक जीवन सुखमय होगा और परिवार से आपको पूरा सहयोग मिलेगा। गणेश जी की आराधना और मंत्र जाप करें, लाभ मिलेगा। मीन राशि।
इस महीने आपकी सफलता आपकी कोशिशों पर निर्भर है। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी, फालतू के खर्च से बचें, परेशानियां बढ़ सकती हैं, लेन देन को लेकर विवाद हो सकता है, इसलिए थोड़ा सतर्क रहें। परिवार के सदस्यों से तनाव हो सकता है, इसीलिए विवाद से दूर रहें। शनि की आराधना करें और ओम शं शनिश्चराय नमः का पाठ करें, शुभ परिणाम मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।